Hello friends, welcome back to my channel. और आज की वीडियो एक इन्फॉर्मेशन ओरिएंटेड वीडियो है जिसमें मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि washing machine में दिए गए पाइप्स को कैसे कनेक्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो kindly subscribe to my channel, like and share this video. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं एक नए प्रोसेस के बारे में। जब हम washing machine परचेज़ करते हैं तो हमें दो तरह की पाइप साथ में मिलती है, एक वाटर इनलेट पाइप और दूसरी ड्रेनेज पाइप। हमें दोनों को कनेक्ट करना होता है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसे कैसे कनेक्ट किया जाता है। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये है वाटर इनलेट पाइप और ये वाली इंड टैप में कनेक्ट होगी और ये वाली इंड इस washing machine में। इसे कनेक्ट करना बहुत इजी है, आप कुछ इस तरह से इसे फिक्स कर सकते हैं और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसे मूव करें और ये अच्छी तरह से लॉक हो जाएगी कुछ इस तरह से। पाइप के इस एंड को हमें वाटर टैप में कनेक्ट करना पड़ता है। आप सारे स्क्रू को अनस्क्रू कर लें और उसके बाद अच्छी तरह से वाटर टैप में फिक्स करने के बाद इसे टाइट कर दें। यूजुअली washing machine को परचेज़ करने के बाद लोग इंतज़ार करते हैं कि कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव आपके घर पे आएंगे और इसका डेमोन्स्ट्रेशन प्रोवाइड करेंगे। मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि खुद से इसे स्टार्ट कर दें तो एक बहुत इजी प्रोसेस है। आप जस्ट दोनों पाइप को कनेक्ट करके और उसके बाद मशीन को यूज़ कर सकते हैं। washing machine के बॉटम साइड में आप देख सकते हैं एक पॉइंट दिया गया है जिससे ड्रेनेज पाइप कनेक्ट होगी और कुछ इस तरह से आप इसे पुश कर दें। उसके बाद एक मेटल की लॉक दी जाती है और उस लॉक को आप इस पाइप से कनेक्ट कर सकते हैं। मेटल की लॉक कुछ इस तरह की होती है, आप पाइप को निकाल कर इस मेटल लॉक को इस तरह से लगा लें, उसके बाद आप इसे टाइट कर सकते हैं। बहुत इजी प्रोसेस है, आप दोनों पाइप को कनेक्ट करके ईज़िली इस washing machine को यूज़ कर सकते हैं। इन केस अगर आपको लगता है कि आपको अधिक जानकारी की ज़रूरत है तो आप कंपनी में कॉल करके डेमोन्स्ट्रेशन के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। कंपनी के इंजीनियर आपके घर पे विजिट करके कंप्लीट डिटेल्स प्रोवाइड कर देंगे। फ्रेंड्स, ये थी एक शॉर्ट वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि washing machine में दिए गए दोनों पाइप्स को कैसे कनेक्ट करते हैं और आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और जानकारी मिली होगी एक नए प्रोसेस के बारे में। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। किसी भी क्लैरिफिकेशन के लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उस कमेंट के ऊपर जल्द से जल्द रिप्लाई करूँ। So thank you so much guys for watching this video, thank you so much.